Hello students, how are all of you? Welcome again in your geometry school online platform. आज मैं फिर से आप सभी के साथ हूँ हमारे sainik school कक्षा 6 हिंदी भाषा के साथ, जिसमें हम प्रश्न पत्र 2021 भाग नंबर 2 को शुरू करने वाले हैं। बच्चों, हमारे प्रीवियस लेक्चर में हम प्रश्न पत्र 2021 भाग नंबर 1 पूरा कर चुके हैं। आज हम शुरू कर रहे हैं हमारे प्रश्न पत्र 2021 का भाग नंबर 2, जिसमें हम प्रश्न नंबर 12 तक पूरा कर चुके हैं। आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारे प्रश्न नंबर 13 से। तो चलिए आज के वीडियो सेशन को हम शुरू करते हैं बड़े ही मोटिवेशनल थॉट के साथ। देखिए आज का हमारा मोटिवेशनल थॉट क्या है। सफलता का आशीर्वाद केवल उन्हें ही मिलता है जिन्होंने कभी संघर्ष के संघर्ष के कदमों को स्पर्श किया हो। अर्थात सफलता जो एक हमें सफलता जो है उसका आशीर्वाद हमें कब मिलेगा? जब हम संघर्ष करेंगे। अर्थात मेहनत का फल जो मिलेगा वो सफलता ही होता है। लेकिन अगर हम मेहनत या मेहनत का फल या मेहनत के कदमों को हमने नहीं छुआ होगा, मेहनत नहीं करी होगी, तो तब हमें सफलता के मिलने के आसार नहीं है, अर्थात सफलता हमसे दूर होती चली जाती है। तो चलिए इन सुंदर शब्दों के साथ ही हम अपने वीडियो सेशन को या हमारे प्रश्न पत्र 2021 को भाग नंबर 2 को शुरू करते हैं। और जिसका हमारा प्रश्न नंबर 13वां क्या है, उसमें एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश को पढ़ करके हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि हमें निर्देश क्या दिया गया है प्रश्न के लिए। निम्नलिखित अनुच्छेद को ध्यानपूर्वक पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनिए। तो यहाँ पर जो प्रश्न आपसे पूछे गए हैं उन प्रश्नों के सही विकल्प आपको चुनने हैं। किसकी मदद से? ये गद्यांश को पढ़ने के बाद। तो चलिए शुरू करते हैं कि हम गद्यांश के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। लेकिन सबसे बेस्ट ट्रिक क्या है गद्यांश के प्रश्नों को सॉल्व करने की? सबसे बेस्ट ट्रिक क्या है? इस बेस्ट ट्रिक में हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले प्रश्नों को पढ़ना शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला प्रश्न नंबर 13वां प्रश्न जो है उसको पढ़ना हम शुरू करते हैं। देखिए प्रश्न नंबर 13वां क्या है, सार्थकता शब्द का विलोम शब्द है। यहाँ पर सार्थकता एक शब्द है, सार्थकता क्या अर्थ होता है सार्थकता का? स और अर्थकता। देखो स अर्थक, स मीन्स साथ और अर्थक मीन्स अर्थ के। तो जहां पर अर्थ के साथ कोई भी शब्द होता है वहां पर क्या होता है, उसे हम सार्थकता कहते हैं। ठीक है, उसके ऑप्शंस दिए गए हैं सफलता, प्रासंगिकता, निरक्षरता और उपयोगिता, और हमें इसका विलोम शब्द यहां से बताना है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 14 देखते हैं क्या है।
श्रम श्रम करने में आनंद कब आएगा? श्रम करने में कब आनंद आता है? अर्थात जब भी हम मेहनत करना चाहते हैं तो उस मेहनत को करने में हमें आनंद कब आता है, क्या वो स्थिति रहती है, तो ये यहाँ पर हमें बताना है, लेकिन पढ़, गद्यांश को पढ़ने के बाद। चलिए अब है स्वस्थ शरीर के लिए क्या आवश्यक है। जो स्वस्थ शरीर हम अगर रखना चाहते हैं अपना, तो उस स्वस्थ शरीर के लिए क्या जरूरी है, ये हमें यहाँ पर बताना है। आगे प्रश्न नंबर सोलह, परिश्रम, साहस और कर्म को चोली दामन का संबंध कैसे कहा है? परिश्रम, साहस और कर्म, इन सबको चोली दामन का संबंध बताया, अर्थात दामन के बिना चोली नहीं पहन सकते, एक वेशभूषा है, और वेश सॉरी चोली के बिना दामन नहीं पहन सकते। तो यहाँ पर बताया है कि इन सब का संबंध एक साथ क्यों बताया है, क्यों इन्हें चोली दामन का संबंध कहा गया है। आगे देखिए, गांधी जी ने श्रम की सार्थकता किससे मानी है? सर, श्रम जो है वो सार्थक कब होता है, अर्थात उसका जो रिजल्ट है उसका सही रिजल्ट हमें कब मिल पाता है, ये यहाँ पर हमें बताना है। ठीक है, अब हमारे यहाँ पर प्रश्न खत्म हो जाते हैं गद्यांश से संबंधित। अब सबसे पहले हम पढ़ना शुरू करते हैं हमारे गद्यांश को, जिससे, जिसको पढ़ करके हम उन प्रश्नों के उत्तर दे सकें। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं गद्यांश को पढ़ना। निरंतर श्रम करने से शरीर स्वस्थ रहता है। वहां पर एक प्रश्न आया था कि शरीर हमारा स्वस्थ कब रहेगा? जब हम निरंतर परिश्रम करते रहेंगे। समाज में जीवन, जीवंतता बनी रहती है। समाज में जीवंतता बनी रहती है, अर्थात समाज जो है वो जीव, जीवित रहता है। अगर परिश्रम करेगा तो उसका, उसको साथ साथ सफलता मिलती रहेगी, तो समाज जो है वो जीवंत रहता है। यदि श्रम करना छोड़ दिया जाए तो समाज गतिशून्य हो जाए, हो जाएगा, तो समाज गतिशून्य हो जाएगा। अगर हम परिश्रम नहीं करेंगे तो समाज गतिशून्य हो जाएगा, अर्थात शून्य के बराबर हो जाएगा, ना उसको सफलता मिलेगी। जब वो मेहनत ही नहीं करेगा, निरंतर परिश्रम ही नहीं करेगा, तो समाज गतिशून्य हो जाएगा। श्रम की सार्थकता के बारे में महात्मा गांधी ने कहा था, जब श्रम करना है तो उत्पादक श्रम ही क्यों न किया जाए। अब वहां पर यह भी पूछा गया कि महात्मा गांधी किस तरह का श्रम जो है वो किस तरह के श्रम को अच्छा मानते हैं, तो कौन से श्रम को अच्छा मानते हैं? उत्पादक श्रम को। उत्पादक, जिससे हमें कुछ भी चीज उत्पाद में मिल पाए, है ना। अगर हम श्रम कर रहे हैं तो उसके बदले हमें कुछ भी, कुछ भी जितना भी हमने इनपुट दिया है उसका आउटपुट हमें मिल पाए, तो वो कहते हैं कि उत्पादक श्रम ही किया जाना चाहिए। गांधी जी के उत्पादक श्रम का तात्पर्य यह है कि श्रम से कुछ चीज की प्राप्ति हो, चाहे प्रगति हो। या तो श्रम से हमें किसी चीज की प्राप्ति हो जाए या फिर हमारी प्रगति हो जाए। तो ये आ गया उत्पादक श्रम का तात्पर्य। इससे श्रम करने में आनंद आएगा। अगर हम, अगर हमें अपनी मेहनत का कुछ रिजल्ट मिलेगा तो हमें श्रम करने में या मेहनत करने में हमें अच्छा भी लगेगा, आनंद भी आएगा। ठीक है, आगे देखिए, श्रम के प्रति निष्ठा और सम्मान की भावना हमारी सहज प्रवृत्ति होनी चाहिए। श्रम के प्रति निष्ठा की भावना और सम्मान की भावना हमारी होनी चाहिए।
वस्तुतः वास्तव में हमारे विकास का, हमारी उन्नति का मूल मंत्र है श्रम। हमारी उन्नति और हमारा डेवलपमेंट जो मेन उसका मंत्र है, या जिससे हम हमारी उन्नति मिल सकती है हमें, या फिर हम प्रगति कर सकते हैं, हमारा विकास हो सकता है, वो किससे हो सकता है? श्रम से, मेहनत से। सफलता का मूल मंत्र और प्रगति की सीढ़ी परिश्रम से ही प्राप्त होती है। सफलता हमें और परिश्रम करने, जब हम परिश्रम की मेहनत की सीढ़ी पर चढ़ेंगे तो तभी हमें सफलता जो है वो प्राप्त होगी। परिश्रम साहस और गर्म गर्म का चोली दामन का साथ है। परिश्रम साहस का चोली दामन का साथ है, अर्थात हम परिश्रम करेंगे तो हमारे अंदर साहस भी आएगा, जब हम मेहनत करेंगे तो हम अपने लिए श्योर होंगे ना, वही चीज। जो मनुष्य परिश्रम करता है वह साहसी भी होता है। जो मनुष्य परिश्रम करेगा उसके अंदर साहस अपने आप से आ जाता है। तो चलिए अब हम इन प्रश्नों के उत्तर देखते हैं कि इन प्रश्नों के उत्तर क्या हैं। सार्थकता शब्द का विलोम शब्द है। सार्थकता विलोम शब्द जब हम देखते हैं पहले हम शब्दों के अर्थ निकालते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जब भी हम विलोम शब्द निकालेंगे, विलोम शब्द में आपको क्या करना होगा, उस शब्द का अर्थ देखना होगा जिस शब्द का हमें विलोम शब्द निकालना है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं क्या क्या ऑप्शन दिए गए। सफलता, प्रासंगिकता, निरर्थकता और उपयोगिता। सार्थकता क्या होता है? जिसका कुछ अर्थ हो। सफलता उसका अपोजिट नहीं हो सकता, विलोम नहीं हो सकता। प्रासंगिकता ये भी अलग अर्थ रखता है, ये नहीं हो सकता। निरर्थकता, निरर मतलब जिसका कुछ अर्थ नहीं होता, ये हो गया निरर्थकता। उपयोगिता जिसको हम उपयोग में ला सके, तो सार्थकता का जो अपोजिट वर्ड हो गया वो हो गया निरर्थकता, क्योंकि उसके बिल्कुल विलोम है। सार्थकता अर्थ के साथ और निरर्थकता अर्थ के बिना, या जिसका कुछ अर्थ नहीं होता। ठीक है, आगे देखते हैं। श्रम करने में आनंद कब आएगा? कब हमें मेहनत करना अच्छा लगेगा? कब श्रम करने में हमारा आनंद बढ़ता जाएगा? तो ये हमें बताना है। अब हमारा आनंद कब बढ़ता जाएगा? जब हम स्वस्थ होंगे, समाज में गतिशून्यता नहीं होगी, जब मन में सम्मान की भावना होगी, जब श्रम से कुछ चीज की प्राप्ति होगी। जब हमें श्रम से कुछ चीज की प्राप्ति होती है तभी तो हमने गद्यांश में पढ़ा था कि श्रम करने से जब हमें कुछ चीज प्राप्त हो, हो जाएगी या उसका रिजल्ट मिलना हमें शुरू हो जाएगा, तभी हमें क्या होता है, तभी हमें श्रम करने में आनंद आने लगता है। तो ये सही उत्तर कौन सा हुआ? डी। ठीक है, आगे देखिए। स्वस्थ शरीर के लिए क्या आवश्यक है? जो स्वस्थ शरीर है, अगर हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखना है तो उसके लिए हमें हमारे क्या जरूरी होगा? स्वस्थ शरीर को स्वस्थ रखने के लिए या शरीर को स्वस्थ रखने के लिए क्या जरूरी है? फर्स्ट ऑप्शन दिया है कसरत करना, निरंतर श्रम करना, जीवंतता और प्रगति। तो हमने पैराग्राफ के सबसे स्टार्टिंग में ही पढ़ा था कि हम निरंतर अगर परिश्रम करेंगे तो हमें क्या मिलेगा? स्वस्थ शरीर। ठीक है, तो निरंतर श्रम करते रहने से हमें स्वस्थ शरीर मिलता है। आगे, परिश्रम, साहस और कर्म को का चोली दामन का संबंध कैसे बताया है? परिश्रम, मेहनत, साहस, साहसी हो जाता है जब हम मेहनत करते हैं, और कर्म, कार्य, तो इन सब का चोली दामन का साथ कहा है, वो क्यों कहा है? परिश्रमी और साहसी लोगों को पसंद किया जाता है। साहसी कर्मयोगी होते हैं। जो मनुष्य कर्म करता है वह साहसी भी होता है। परिश्रम साहस एक दूसरे के पूरक माने जाते हैं। तो इसमें से जो है वो सही ऑप्शन कौन सा होगा? जो मनुष्य कर्म करता है वह साहसी भी हो जाए। जो मनुष्य कार्य करेगा उसे पता होगा कि कौन से कार्य को करने में कितना हमें अपना हंड्रेड परसेंट देना है और कितना नहीं देना है, तो उसी अकॉर्डिंग वो उसमें साहस दिखाएगा या उसी के अनुसार उस कार्य को करेगा। तो जो व्यक्ति कर्म करना जानता है वो अपने आप साहसी भी बन जाता है। ठीक है, आगे वाला प्रश्न देखते हैं। गांधी जी ने श्रम की सार्थकता किससे मानी है? किससे मानी श्रम की सार्थक? श्रम सार्थक कब है, कब वो सही है? परिश्रम करने से, सम्मान की भावना से, श्रम के प्रति निष्ठा से, उत्पादक श्रम से। उन्होंने किसको माना है? उन्होंने माना है उत्पादक श्रम को। ठीक है, उत्पादक श्रम को माना है क्योंकि वो कहते हैं कि उत्पादक श्रम कब होगा, क्या होता है उत्पादक श्रम का तात्पर्य? वो कहते हैं कि हमें श्रम करने में तब तक अच्छा नहीं लगता जब तक हमें उसके रिजल्ट मिलने शुरू नहीं होते। लेकिन अगर हम मेहनत कर रहे हैं, श्रम कर रहे हैं लगातार और उसके रिजल्ट हमें साथ साथ मिल रहे हैं जो अच्छे हैं, तब हमें श्रम करना अच्छा लगने लगता है। तो ये हो गया हमारा ऑप्शन नंबर डी सही। आगे, मुहावरे का सही अर्थ लिखिए। मुहावरा क्या दिया हुआ, क्या होते हैं मुहावरे? जब हम बड़े-बड़े वाक्यांशों को छोटा करके बड़े ही सीमित शब्दों में कह देते हैं उनको हम मुहावरे कहते हैं। मुहावरा क्या है? अक्ल पर पत्थर पड़ना। ठीक है, अक्ल पर पत्थर पड़ना। तो देखो सबसे पहले तो समझो कि किस सिचुएशन के लिए ये कहा गया अक्ल पर पत्थर पड़ जाना। ठीक है, मूर्ख बन जाना, पागल बन जाना, किसी के द्वारा मूर्ख बना दिए जाना, बुद्धि समाप्त हो जाना, सोचने विचारने की क्षमता न, न रहना, बड़ी चोट लग जाना। ठीक है, बड़ी चोट लग जाना, ये हो गए सारे। और यहाँ पर एक मुहावरा दिया है, उस मुहावरे के अर्थ यहाँ पर दे दिए हैं। ठीक है, तो इनमें से हमें सही अर्थ बताना है कि सही अर्थ कौन सा है। अब सबसे सही अर्थ अक्ल पर पत्थर पड़ना। जब अक्ल पर पत्थर पड़ते हैं तो हमारा कोई भी कार्य सही नहीं होता, अर्थात हमारा जो अक्ल है, जो बुद्धि है, हमारा सेंस ऑफ ह्यूमर है, वो एग्जैक्ट वर्क नहीं करता है, जिससे उल्टे पुल्टे काम होने शुरू हो जाते हैं। तो इस मुहावरे का सही अर्थ जो है वो हो गया सोचने विचारने की क्षमता न रहना। जब हमारे सोचने विचारने की क्षमता नष्ट हो जाती है तो हमारे सारे कार्य जो हैं, जितने भी कार्य हम करते हैं वो सब गलत हो जाते हैं। तो इसीलिए कहा गया है उन इन सारे शब्दों को ज़्यादा विस्तृत ना करते हुए उन्हें बड़े ही सीमित शब्दों में कह दिया है अक्ल पर पत्थर पड़ना। तो हमारा सही ऑप्शन कौन सा हो गया? ग।
आगे देखिए, वाक्यांश के लिए सही विकल्प ढूंढिए। अब हमें वाक्यांश के लिए सही विकल्प ढूंढना है। वाक्यांश क्या दिया है? परीक्षा देने वाला, जो परीक्षा देता है उसे क्या कहते हैं। यहाँ पर एक वाक्यांश दिया है, परीक्षा देने वाला, जो परीक्षा देता है उसे क्या कहते हैं। इन सारे कॉन्सेप्ट्स की वीडियो को अच्छे से समझने के लिए आप सभी को हमारे GEOMETRY SCHOOL एप्लीकेशन को लॉगिन करना होगा, तब जाकर के आप वहां पर अवेलेबल कोर्सेज को अवेल करेंगे, जिससे आप इन सारे कॉन्सेप्चुअल बेस्ड वीडियो को देख सकते हैं और आप इन सारे टॉपिक्स को अच्छे से समझ सकते हैं। तो चलिए वापस आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पर। परीक्षा देने वाला, जो परीक्षा देता है उसे क्या कहते हैं? परीक्षक, विद्यार्थी, परीक्षार्थी या शिक्षार्थी। परीक्षा देने वाला पूछा है यहाँ। परीक्षक कौन होता है? जो परीक्षा लेता है। विद्यार्थी कौन होता है? विद्या को ग्रहण करने वाला। परीक्षार्थी, परीक्षा मीन्स परीक्षा और अर्थी उसके साथ लगा हुआ है मतलब धारण करने वाला। तो परीक्षा को धारण करने वाला कौन हो गया? परीक्षार्थी। हमारा सही ऑप्शन कौन सा हो गया? ग। ठीक है, आगे देखते हैं। विलोम शब्द ढूंढिए। यहाँ पर एक पार्टिकुलर आपको कोई शब्द दिया गया है, उसका विलोम हमें बताना है कि इसका विलोम शब्द क्या है। शब्द क्या दिया गया है? पराजय, जिसका अर्थ क्या होता है? हार। ठीक है, तो हमें इसका विलोम शब्द देना है। अब हमें तुकांत भी रखने हैं। यहाँ पर एक तरह से तुकांत शब्दों का भी प्रोसेस चलता है कि जब भी विलोम शब्द हम ले रहे हो, अगर पराजय का अर्थ हार है और यहाँ पर हार होता तो उसका अपोजिट क्या हो जाता? जीत। लेकिन पराजय यहाँ पर दिया गया, हार नहीं दिया गया, इसलिए हम उसके तुकांत शब्द को ही यहाँ पर उसका उत्तर लिखेंगे। तो देखिए, जय, अजय, हार और पराधीन, तो सही उत्तर कौन सा हो गया? जय। जय मीन्स जीतना। अजय कौन होता है? जिसको कोई जीत नहीं सकता। हार, हार उसका अर्थ दिया है यहाँ पर। और पराधीन, पराधीन कौन होते हैं? जो पराधीन स्वतंत्र और अस्वतंत्र के विलोम शब्द में आएगा। ठीक है, अब देखते हैं हम हमारा अगला प्रश्न। अगला प्रश्न क्या है? निम्नलिखित शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय के सही विकल्प का चयन कीजिए। यहाँ पर एक शब्द दिया गया है, उस शब्द में जो भी प्रत्यय आया होगा वही प्रत्यय हमें यहाँ से बताना है। ठीक है, अब यहाँ पर एक शब्द दिया गया विद्यालय। विद्यालय शब्द आपने संधि टॉपिक में भी अपना कंप्लीट किया था, संधि टॉपिक में भी हमने इस, इस शब्द के बारे में बड़ा ही वाइड पढ़ा था, है ना। क्योंकि जब हम संधि करेंगे तो दो शब्द निकल के आएंगे, जिससे हमें पता चल जाता है कि मूल शब्द कौन सा है और प्रत्यय कौन सा है। तो यहाँ पर शब्द दिया गया विद्यालय। अब अगर हम विद्यालय शब्द का संधि विच्छेद करते हैं तो हमें यहाँ से दो शब्द मिलते हैं, विद्या जमा आलय। हमें पता चल गया विद्या अपना एक सार्थक शब्द है, अपना अलग रख, अर्थ रखता है, और आलय उसके साथ प्रत्यय मिलकर के एक नया शब्द बना रहा है विद्यालय। तो हमें पता ही चल गया कि कौन सा यहाँ पर प्रत्यय शब्द है। और प्रत्यय क्या होते हैं? जो वाक्यांश, जो शब्दांश शब्दों के बाद में जुड़कर उनके अर्थ में परिवर्तन कर दे। अब पहले विद्या है, विद्या एक कला है जिसको आ जाती है आ जाती है, ये एक पर्टिकुलर शब्द है जिसका अलग अर्थ है। लेकिन यहाँ पर एक प्रत्यय शब्द ने आकर के ये प्रत्यय शब्दांश आ गया जिसने इस विद्या के साथ जुड़ करके एक पूरा नया अर्थ बना दिया है, जिसे कहा गया है विद्यालय। ठीक है, तो विद्या में कौन सा प्रत्यय हो गया? आलय। ये हो गया हमारा सही उत्तर ख।
आगे, निम्नलिखित शब्द का स्त्रीलिंग रूप चुनिए। अब हमें इसमें से हमें स्त्रीलिंग रूप चुनना है। पुल्लिंग रूप जो पुरुष जाति का बोध कराएं, स्त्रीलिंग रूप जो स्त्री जाति का बोध कराएं, ठीक है। तो यहाँ पर हमें इसका पुल्लिंग और पुल्लिंग रूप चुनना है। किसका? जेठ। जेठ शब्द दिया है, ये हमारे संबंधों में से होता है, ठीक है। हमारे जो परिवार के संबंध होते हैं उसी में से एक संबंध यहाँ पर दे दिया है। जेठानी, जिठानी, जेठाइन और जिठाइन यहाँ पर दिया है। ये चार शब्द दिए हैं, इन चारों शब्द में से हमें चुनना है। अब आपको पता है कि हमने सारे संबंध पढ़े हुए हैं, तो इन सारे संबंधों में से हमें सही शब्द जो है वो छांटना है। जेठानी, जेठानी, जेठाइन और जेठाइन। अब यहाँ क्या दिया है? जेठ। तो उसी तरह से उसी मात्रा के साथ या उसी तुकांत शब्द के साथ या उसी वर्तनी के साथ हम वो सही शब्द लेंगे। तो जेठानी, जेठ, जेठ तो नहीं था यहाँ पे, तो ये तो नहीं होगा। जेठाइन ये भी नहीं होगा, जेठाइन ये भी नहीं होगा। तो हमारा करेक्ट आंसर कौन सा हो गया? जेठानी। तो जेठ का जो पुल्लिंग सॉरी स्त्रीलिंग रूप हो गया वो क्या हो गया? जेठानी। अब आगे देखते हैं प्रश्न नंबर 24, निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द है। इनमें से हमें पुल्लिंग शब्द बताना है कि कौन सा है। जो पुल्लिंग रहता है हमेशा वो स्त्रीलिंग में नहीं आता। नदी, देवी, कविता और चंद्रमा। नदी स्त्रीलिंग मानी जाती है, देवी एक फीमेल है मतलब स्त्री जाति है तो ऑब्वियसली स्त्री जाति स्त्रीलिंग होगा। कविता, कविता भी हमारे स्त्री के नाम हो सकते हैं, गर्ल्स के नाम होते हैं, तो ये भी स्त्रीलिंग में जाएगा। तो बचता कौन है? चंद्रमा। चंद्रमा हमेशा पुल्लिंग रहता है। ये हो गया हमारा सही उत्तर। आगे देखते हैं प्रश्न नंबर 25, लड़की शब्द का बहुवचन क्या है? बहुवचन अर्थात एक वस्तु के होने का बोध या एक से अधिक वस्तु के होने का बोध हमें किससे मिलता है? वचन से। वचन हमारा एक प्रकरण है, इसके बारे में वाइडली या विस्तृत से पढ़ने के लिए आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी, लॉगिन करनी होगी और वहां पर अवेलेबल कोर्सेज को अवेल करना होगा, तभी जाके आप सारे कॉन्सेप्ट्स की वीडियोस देख पाएंगे। और ये जो आपके सैम्पल पेपर में आपके आगे आने वाले क्वेश्चन पेपर्स हैं उनमें जो क्वेश्चंस आ रहे होंगे इन प्रकरण से हैं, ताकि आप उन प्रकरण को अच्छे से समझ लें और यहाँ पर आए हुए प्रश्नों को हल कर सके। तो आ जाते हैं हमारे प्रश्न नंबर 25 पर, लड़की शब्द का बहुवचन। बहुवचन अर्थात जो एक से अधिक के बारे में बोध कराता है। लड़की दिया है, जब भी हम बहुवचन में बदलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, सबसे अच्छी ट्रिक है कि छोटी ई बड़ी ई जो है वो हमेशा छोटी ई में बदल जाती है। तो ये तो नहीं है क्योंकि बड़ी ई में ही है, यहाँ लड़की है ये भी नहीं है, कि ये ये भी नहीं है, तो हमारा सही उत्तर कौन सा हो गया? और जब भी हम किसी एक वचन को बहुवचन में बदलते हैं तो वहां पर अनुस्वार अनुनासिक आ जाता है। अनुनासिक कहते हैं हमारे इस चंद्रमा, चंद्र की जो मात्रा हम लगाते हैं उसी को हम अनुनासिक कहते हैं, ठीक है। तो हमारा सही उत्तर कौन सा हो गया? लड़कियां। तो बच्चों ये थे हमारे 25 क्वेश्चंस, 25 क्वेश्चंस जिनको हम हाफ हाफ करके दो पार्ट्स में एक्सप्लेन कर चुके हैं। आई होप आपको सभी क्वेश्चंस की ट्रिक्स और सभी क्वेश्चंस के आंसर समझ आ गए होंगे। जो स्पष्टीकरण आप दिया गया कि किस प्रश्न के लिए कौन सा आंसर सही है, आई होप आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। सो स्टूडेंट्स, आप सभी अगर इन सारे प्रकरणों के बारे में अच्छे से रीड करना चाहते हैं तो हमारे कोर्स को अवेल कीजिए, हमारी एप्लीकेशन को लॉगिन कीजिए और इस एप्लीकेशन पर आपको जो अवेलेबल फीचर्स हैं वो देखिए क्या-क्या मिल रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बेस्ड वीडियोस आपको मिलेंगी, जो भी कंसेप्ट होगा सारे कंसेप्ट बेस्ड वीडियोस वहां पर अवेलेबल होंगे। टॉपिक वाइज क्विजेज, यहाँ पर जो भी प्रकरण आपने रीड किया होगा उसी के साथ साथ क्विजेज आपको मिलेंगी सॉल्व करने के लिए, मिक्स क्विजेज मिलेंगी। अपने आप को यहाँ पर आप बेस्ट एनालिसिस कर सकते हैं कि आपने वीडियो को देखा, प्रकरण को समझ लिया, उसी से संबंधित प्रश्न जब आपको हल करने को मिल रहे हैं तो बेस्ट ऑप्शन है आप यहाँ पर अपने आप को एनालिसिस कर सकते हैं कि आपने वीडियो से कितना समझा। फिर आपको सैम्पल पेपर्स, प्रीवियस ईयर्स के जितने भी सैम्पल पेपर्स हैं उनकी एक्सप्लेनेशन, उनके आंसर्स, आंसर की सब अवेलेबल आपको वहां पर मिलेंगी। प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप भी आपको मिल रहा है। प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप का क्या एडवांटेज है? प्रीमियम टेलीग्राम ग्रुप अगर आप लॉगिन करते हैं, ज्वाइन कर लेते हैं तो इस ग्रुप से आपको एक एडवांटेज मिल रहा है। यहाँ पर आपको आपके डेली स्केड्यूल को शेयर किया जाएगा। जिस तरह से आपका स्कूल्स में डेली स्केड्यूल होता है कि कौन सा लेक्चर किस लेक्चर के बाद आएगा या कौन सा सब्जेक्ट जो है किस सब्जेक्ट के बाद आप रीड करेंगे, उसी तरह से कितना पोर्शन आपको डेली सिलेबस कवर करना है वही आपका पूरा डेली स्केड्यूल आपके टेलीग्राम ग्रुप पर शेयर किया जाएगा। एंड वेरी फैंटेस्टिक अपॉर्चुनिटी उन स्टूडेंट्स के लिए है जहां पर नेटवर्क अवेलेबल नहीं है। इसके लिए हमारा पेनड्राइव कोर्स अवेलेबल है। पेनड्राइव कोर्स को आप अवेल कर सकते हैं। पेनड्राइव कोर्स में आपको किसी भी नेटवर्क की नीड नहीं है, आप इसको अपने एंड्रॉयड लैपटॉप्स या अपने पीसी में यूज कर सकते हैं। Okay students, so students like the video, share the video and hit the bell icon. Subscribe कर दीजिए चैनल को, लाइक कर दीजिए एंड शेयर कीजिए ताकि आपके साथ साथ बाकी स्टूडेंट्स भी इन वीडियो को देख करके अपनी प्रैक्टिस कर सके और इन प्रकरणों से संबंधित आए हुए प्रश्नों को वो आसानी से क्रैक कर पाए एग्जाम्स में। तो स्टूडेंट्स थैंक्स फॉर वॉचिंग। आपका जो भी फीडबैक होगा, अगर आपकी कोई क्वेरी है, ये हमारे ऑफिशियल नंबर्स हैं, इन पर आप कॉल करके इन्फॉर्म कर सकते हैं या फिर आप अपनी क्वेरीज जो है कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हैं। आप वीडियो का फीडबैक जरूर दें। Thanks for watching, have a great day.